हाँ जी, शुरू कर रहे हैं आज से हम लोग इकोनॉमिक्स के एमसीक्यू, मिक्स एमसीक्यू है इसमें, चाहे वो जीडीपी सब्जेक्ट है, इंटरनेशनल है, मैक्रो माइक्रो है, ठीक है। तो सभी मिक्स क्वेश्चन की सीरीज चला रहे हैं, इन्वायरमेंट के क्वेश्चन भी आएंगे। तो आज फर्स्ट लेक्चर है, तो आज हम लोग जो है टेन को क्वेश्चन डिस्कस करते हैं आपके साथ, ठीक है। और कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखना मुझे। और एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपका फीडबैक मेरे लिए बहुत ज़रूरी है। अगर मैं आपके लिए थोड़ी सी मेहनत कर रही हूँ तो बस आपके लिए छोटा सा काम है कि आप अपना फीडबैक ज़रूर दोगे मेरे को, ठीक है। तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, if two commodities are good substitute, अगर दो कमोडिटी गुड सब्सटीट्यूट है, ठीक है, तो उनका जो कर्व है वो किस तरह से बनेगा। तो मैंने इंडिफरेंस कर्व वाला टॉपिक आपको करवाया हुआ है, उसमें मैंने आपको बताया था कि जो इंडिफरेंस कर्व है अगर प्रॉपरली स्ट्रेट लाइन है, ठीक है, इस तरह से स्ट्रेट लाइन है, तो उसमें जो है ये परफेक्टली सब्सटीट्यूट होंगी, क्योंकि जित यहाँ पे अगर वाई कमोडिटी है, यहाँ पे एक्स है, अगर मैं वाई कमोडिटी को छोड़ूंगी तो उतना ही इंक्रीज करूँगी ना एक्स कमोडिटी कमोडिटी को, तो इस तरह से ये क्या बनती है, स्ट्रेट लाइन बनती है। तो इसका जो फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल राइट है। राइट एंगल में क्या होता है, राइट एंगल में तो इस तरह से इंडिफरेंस कर्व बनता है, मतलब अगर आप वाई कमोडिटी ले रहे हो तो कंपलसरी होता है एक्स लेना। इसी तरह से अप्रोच नहीं करती वो, प्रॉपरली स्ट्रेट लाइन होती है, इसमें लिखा है अप्रोच कर रही है, ठीक है। उसके बाद है स्लोप अपवर्ड, और स्लोप अपवर्ड भी नहीं होती, ठीक। तो परफेक्ट सब्सटीट्यूट में क्या होती है, स्ट्रेट लाइन होती है, क्लियर। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है, the firm in modern world, अगर हम बात करें मॉडर्न वर्ल्ड की, रिजर्व कैपेसिटी किस लिए यूज़ की जाती है फर्म में, इंश्योर ग्रेटर फ्लेक्सिबिलिटी, कॉस्ट को रिड्यूस करने के लिए, वेज को रिड्यूस करने के लिए, या फिर टैक्स को रिड्यूस करने के लिए। तो इसका राइट आंसर है इंश्योर ग्रेटर फ्लेक्सिबिलिटी, मतलब कि जब कभी शॉर्टेज हो जाए, है ना, तो उस चीज़ को ख़त्म करने के लिए या किसी भी प्राइस को इंक्रीज़ करवाने के लिए या प्राइस को डाउन करने के लिए, मतलब कुछ भी जो इनका मेन टारगेट होता है उस टारगेट के अकॉर्डिंग अगर प्रोड्यूसर को कुछ डिसीज़न लेना हो तो वो क्या करेगा, वो इंश्योर करेगा, फ्लेक्सिबल फ्लेक्सिबिलिटी उसने इंश्योर करनी है तो वो रिजर्व कैपेसिटी रखेगा, क्लियर। तो इसका फर्स्ट आंसर जो है राइट है। थर्ड क्वेश्चन हमारे पास है, the firm are behaving on the basic of average cost principle. Average cost principle के according coordination is often attain by, किसके द्वारा कोऑर्डिनेशन अटेन किया जाता है, प्राइस लीडरशिप में, प्राइस कटिंग में, हाई कॉस्ट फर्म में, या फिर इनमें से किसी में नहीं किया जाता। तो एवरेज कॉस्ट की अगर मैं बात करूँ ना, ये मॉडल करवाने वाले पड़े हैं अभी तक, अगर एवरेज कॉस्ट की बात करूँ तो जो फर्म होती है ना, सबसे बड़ी फर्म होती है, वो एवरेज कॉस्ट के ऊपर अपना प्राइस डिसाइड करती है, ठीक है, क्योंकि उसकी सबसे कम कॉस्ट आ रही है तो वो क्या करती है, प्राइस लीडरशिप का काम करती है, मतलब उसकी खुद की पॉलिसी होती है और जो जो बाकी फर्म होती है उसको फॉलो करती है पीछे पीछे। तो इसका जो फर्स्ट आंसर है वो बिल्कुल राइट है, प्राइस लीडरशिप। क्लियर, मतलब वहाँ पे एवरेज कॉस्ट के अकॉर्डिंग वो क्या करते हैं, अपना प्राइस डिसाइड करते हैं। उसके बाद फोर्थ क्वेश्चन है, if demand curve assume the shape of rectangular hyperbola, अगर हमारा जो डिमांड कर्व है वो रेक्टेंगुलर हाइपरबोला है इस तरह से, तो इसमें जो प्राइस इलास्टिसिटी है वो क्या होगी? तो इसमें जो प्राइस इलास्टिसिटी होगी वो जीरो होगी, या फिर यहाँ पे लेस देन वन लिखना था, या फिर ग्रेटर देन वन होगी, या फिर वन होगी, क्या होगी? तो यहाँ पे ना रेक्टेंगुलर हाइपरबोला में क्या होता है, जितना चेंज यहाँ पे आ रहा है उतना ही चेंज यहाँ पे आएगा। आप इस पॉइंट पे, ए पॉइंट पे और बी पॉइंट पे इलास्टिसिटी फाइंड कर सकते हो। तो यहाँ पे आप क्या करोगे, यहाँ पे प्राइस था तो क्वांटिटी इतनी थी, जब प्राइस पी वन हुआ तो क्वांटिटी क्यू वन होगी। तो यहाँ पे आप फॉर्मूला लगा के जब चेक करोगे तो ये दोनों चेंज है वो बिल्कुल सेम आ रहे हैं, और जब बिल्कुल इक्वल चेंज होते हैं तो इलास्टिसिटी क्या होती है, वन के बराबर होती है। तो वैसे भी आप याद रखना, जब डिमांड कर्व रेक्टेंगुलर हाइपरबोला होता है तो हमारी इलास्टिसिटी क्या होती है, वन होती है यहाँ पे। क्लियर। उसके बाद फिफ्थ क्वेश्चन है, according to Milton Friedman, Friedman quantity theory of money, जो फ्रीडमैन की क्वांटिटी थ्योरी ऑफ मनी है उसमें किसके साथ डील किया गया है, प्राइस के साथ, इनकम के साथ, सप्लाई ऑफ मनी के साथ, या फिर डिमांड फॉर मनी के साथ। तो आपको आंसर पता लग गया होगा राइट आंसर कौन सा है। फिर भी आप क्या करोगे, सबसे पहले अपना आंसर दोगे, ठीक है, उसके बाद मेरा सुनोगे। तो यहाँ पे मिल्टन फ्रीडमैन का क्या था आंसर, उनका था डिमांड फॉर मनी को लेके, मतलब वो डिमांड को ज़्यादा उन्होंने डिमांड को प्रेफर किया था, और जो क्लासिकल थे उन्होंने सप्लाई को प्रेफर किया था, ठीक है। तो इस तरह से उन्होंने डिमांड फॉर मनी को लिया था। उसके बाद सिक्स्थ क्वेश्चन है, the concept of multiplier was introduced the first time. ये बात सबसे इंपॉर्टेंट है। देखो मल्टीप्लायर का कॉन्सेप्ट आपको पता होगा किसने दिया था, बट फर्स्ट टाइम किसने दिया था, फर्स्ट टाइम दिया था आर एफ काहन ने, ठीक है। और मल्टीप्लायर का वैसे तो कॉन्सेप्ट केन्स ने यूज़ किया था ना, बट फर्स्ट टाइम किसने यूज़ किया था, आर एफ काहन ने, जो कि एम्प्लॉयमेंट मल्टीप्लायर के ऊपर उन्होंने दिया था। क्लियर। उसके बाद सेवन्थ क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। इसमें लिखा हुआ है सस्टेनेबल डेवलपमेंट। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फर्स्ट पेपर के लिए भी इंपॉर्टेंट है, NTA NET के लिए, और सेकंड के लिए तो है ये इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो इसमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट का क्या मतलब है, the need of the present generation या फिर future, need for present generation without compromising the need of the future generation, या फिर need of future generation without compromising the need of present generation. तो इसका राइट आंसर क्या होगा? देखिए ये तो आप दोनों रिजेक्ट करोगे। क्यों रिजेक्ट करोगे? क्योंकि सस्टेनेबल डेवलपमेंट में प्रेजेंट और फ्यूचर जो दोनों को देखा जाता है, यहाँ पे तो अलग अलग बना दिया। अब बात इन दोनों की है, यहाँ से पहचानो कौन सा राइट आंसर होगा। तो खुद पहले देखो कौन सा होगा, उसके बाद मेरा सुनोगे, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है वो थर्ड होगा। क्यों? क्योंकि need of the present generation, मतलब कि हमने क्या करना है, प्रेजेंट जनरेशन की नीड को ध्यान, वो तो कंप्लीट करनी करनी है, विदाउट कॉम्प्रोमाइज़ हमने नहीं करना फ्यूचर जनरेशन को, मतलब उसका भी ध्यान रखना है। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, पहले फ्यूचर लिखा हुआ है, फ्यूचर जनरेशन के बारे में पहले नहीं सोचते, मतलब पहले क्या करते हैं, प्रेजेंट जनरेशन की नीड को पूरा करते हैं और इस तरह से पूरा करते हैं कि ज़्यादा नेचुरल रिसोर्स का एक्सप्लॉइट भी ना हो और हम लोग जो फ्यूचर जनरेशन है उसके साथ भी कॉम्प्रोमाइज़ ना करें, ठीक है। उसके बाद है एट्थ क्वेश्चन, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सेन मेजर पॉवर्टी, मतलब कि ये भी हम पॉवर्टी को, पॉवर्टी मेजरमेंट करने के मेथड्स हैं, ठीक है, अलग अलग मेथड्स हैं जिसमें हेड काउंट रेशो है, पॉवर्टी गैप रेशो है, स्केयर पॉवर्टी गैप रेशो है। तो वो भी हम नेक्स्ट वीडियोस में डिस्कस करेंगे आपके साथ कि कौन कौन से जो पॉवर्टी गैप रेशो होते हैं वो कौन से इंडिकेट है। तो आप बताइए सेन के कौन से थे, ठीक है, हेड काउंट रेशो था या फिर head count ratio poverty gap ratio था, या फिर the poverty gap ratio distribution of income among the poor, या फिर the head count ratio poverty gap ratio distribution of the income among poor, कौन सा था? तो इसका जो राइट आंसर है वो है फोर्थ। क्यों? क्योंकि उन्होंने पॉवर्टी हेड काउंट भी लिया, पॉवर्टी भी लिया था और डिस्ट्रीब्यूशन किस तरह से हो रहा है पुअर पीपल्स में वो भी उन्होंने इंक्लूड किया था। तो इसके जो है ये फोर्थ ऑप्शन राइट है। उसके बाद नाइन्थ क्वेश्चन है, हु, यहाँ पे एक बार लिखना था मैंने, who among the following give the law of increasing state activity. Government की जो स्टेट एक्टिविटीज़ है वो ज़्यादा से ज़्यादा इंक्रीज होनी चाहिए, मतलब ये कॉन्सेप्ट किसने दिया था? मसग्रेव ने, पीकॉक ने, वैगनर ने या फिर डाल्टन ने? तो इसका जो राइट आंसर है वो है वैगनर। ये जो व्यूज़ था वो वैगनर का था। उन्होंने बोला था कि स्टेट एक्टिविटी है वो इंक्रीज होनी चाहिए, ठीक है, इंक्रीजिंग स्टेट एक्टिविटी, क्योंकि जैसे जैसे स्टेट एक्टिविटी इंक्रीज होगी तो उससे क्या होगा, एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज होगा, और जब एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज होगा तो इनकम इंक्रीज होगी, और इनकम इंक्रीज होने से डिमांड इंक्रीज होगी, तो इससे क्या होगी, इकोनॉमी की ग्रोथ होगी। तो ये कॉन्सेप्ट किसने दिया था, वैगनर ने दिया था। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन है आज का हमारा, टेंथ क्वेश्चन है, which of the following is not not a development expenditure. कौन सा इनमें से डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर नहीं है? तो डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर में कौन सा नहीं आता भी, आप देखो कौन सा नहीं आता और बताओ। मेडिकल हेल्थ, मेडिकल और हेल्थ, एजुकेशन, डेप्ट सर्विस या डेवलपमेंट ऑफ एग्रीकल्चर। तो इसका जो राइट आंसर है वो है थर्ड, क्योंकि देखिए इनसे डेवलपमेंट होती है, ठीक है। ये क्या है, एक गवर्नमेंट की लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है, मतलब मेडिकल फैसिलिटी अच्छी है, हेल्थ फैसिलिटी अच्छी दे रही है, एजुकेशन दे रही है, तो नेक्स्ट टाइम में जो है धीरे धीरे क्या होती है, डेवलपमेंट होती है। और एग्रीकल्चर डेवलपमेंट से, से भी क्या होता है, नेशनल इनकम में इंक्रीमेंट होता है। बट जो डेप्स डेप्ट सर्विस है, डेप्ट सर्विस इससे जो है ये क्या है, नॉट ए डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर, ये डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर नहीं है, क्योंकि ये तो डेप्ट सर्विस है ना गवर्नमेंट की, तो ये कोई एक्सपेंडिचर नहीं है गवर्नमेंट का, मतलब डेवलपमेंट के लिए। क्लियर। तो इसका जो थर्ड ऑप्शन है वो बिल्कुल राइट है। ओके, उसके बाद हम नेक्स्ट सीरीज में फिर नेक्स्ट क्वेश्चंस करेंगे और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट सीरीज में। और आपका फीडबैक मेरे लिए बहुत ज़रूरी है। Okay, thank you.